पहला उपचुनाव हो रहा है डुमरी में। हमारे साथ कांग्रेस पार्टी के नेता बेरमो से विधायक अनूप सिंह जी हैं। अनूप जी, आपके विधानसभा क्षेत्र से सटा हुआ ही है, पहला उपचुनाव है इंडिया अलायंस का, किस तरीके से आप ये देख रहे हैं? छठा उपचुनाव है झारखंड में हेमंत सोरेन के सरकार में।
देखिए, ये सटा हुआ नहीं है, चाहे वो डुमरी के लोग हो चाहे बेरमो के लोग हो, हम लोग डुमरी और बेरमो को एक मानते हैं। और बेरमो के जो लोग हैं वो डुमरी के लोगों का स्वागत करते हैं और बेरमो के लोगों का डुमरी के लोग स्वागत करते हैं। व्यापार जो है सबका बेरमो ही है, डुमरी में कोई व्यापार नहीं है खेती छोड़कर, तो व्यापार करने के लिए लोग बेरमो ही जाते हैं। और बेरमो और डुमरी दोनों की जनता अपने पूर्वजों का सम्मान करने भी जाती है, संस्कार देना भी जानती है, उन्हें पूजना भी जानती है और उनके किए किए हुए कार्य को आगे लेके चलना भी जानती है। इसलिए जिस तरीके से राजेंद्र बाबू को सम्मान दिया बेरमो ने, उसी तरह से jagarnath mahto जी को भी सम्मान मिलेगा, क्योंकि काम इन्होंने किया है। हाँ, निश्चित तौर पर अगला चुनाव जो है वो काम पर बताएगा कि बेबी महतो जी कैसा काम करती है। मेरा चुनाव अगला बताएगा कि मैंने कैसा काम किया। लेकिन राजेंद्र बाबू के नाम पर चुनाव जीता था मैं, jagarnath mahto जी के नाम पर चुनाव जीतेंगी बेबी महतो जी, क्योंकि अगर ऐसा नहीं होता है तो किसी को भी समाज सेवा से विश्वास उठ जाएगा, किसी को भी गरीबों के लिए कुछ करने से विश्वास उठ जाएगा, किसी को भी जनता के प्रति प्रतिदिन सुबह शाम खटने के लिए जो ललक होती है, और इस बीमारी में भी जिन्होंने अपना प्राण गवा दिया, उन्होंने गवाया, उनके भाई वासुदेव महतो ने गवाया उसी कोरोना काल में, एक ही परिवार से दो महीना के अंदर दो आदमी चले गए, उसका विश्वास टूट जाएगा।
एक जो चीज़ अभी थोड़ी देर पहले जब मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भी थे मंच पे, आप जब भाषण दे रहे थे और कई लोग जो जिक्र कर रहे थे कि जात पे और धर्म पे वोट नहीं करना है, सीधे तरीके से आप लोग नहीं बोल रहे हैं, लेकिन जात मतलब कि आप चाह रहे हैं कि महतो के नाम पर वोटिंग नहीं हो, जैसा कि एक सुदेश महतो कोशिश कर रहे हैं और धर्म ओवैसी की जो पार्टी कोशिश कर रही है, तो क्या एक डर है तमाम जो चीज़ें आप दावा कर रहे हैं उसके बावजूद कि जात और धर्म के नाम पे लोग बंट सकते हैं?
देखिए देखिए, मैं ऐसा नहीं है कि जो आप बोल रहे हैं उसमें थोड़ा सा भी आ, सच नहीं है। jagarnath mahto जी से बड़ा नेता डुमरी विधानसभा में पैदा नहीं हुआ, और जब लोकसभा का चुनाव आया तो जाति का हवाला देते हुए सुदेश महतो की पार्टी ये साबित करने में कामयाब हुई कि कुर्मी जाति मतलब सुदेश महतो, और चंद्रप्रकाश चौधरी को ढाई लाख अधिक वोट मिल गए गिरिडीह लोकसभा से। लेकिन हुआ क्या उसके बाद? साढ़े चार साल चंद्रप्रकाश चौधरी डुमरी विधानसभा में ताकने तक नहीं आए। शिलान्यास पट के नाम पर, उद्घाटन के नाम पर एक भी सांसद मत का उनका फंड नहीं दिख रहा है। तो निश्चित तौर पर हम लोग जब इंडिया गठक बना तो हम लोग ने क्या क्यों बनाया? हम लोग ने जाति धर्म को देखते हुए नहीं बनाया, हम लोग ने हिंदुस्तान के संविधान को देखते हुए बनाया, हम लोग ने हिंदुस्तान के संविधान को बचाते हुए को देखते हुए बनाया। और जब जाति का ही बात था तो निर्मल महतो जी जो सबसे बड़े नेता हैं आजसू पार्टी के, जिनको लोग पूछते थे, जिनके सिद्धांतों पर आज आजसू महतो चल, आजसू पार्टी चलती है, तो निर्मल महतो जी की पुतोह ना खड़ी होती है ईचागढ़ से। तो ईचागढ़ से जब उनकी पुतोह खड़ी होती है तब सुदेश महतो अपने ही गुरु, अपनी ही पार्टी के सबसे कर्मठ जिसको अभिभावक मानते हैं आजसू के लोग, उनके पुतोह के विरोध में अपना उम्मीदवार देते हैं। ये कहाँ से जायज़ है? आज डुमरी विधानसभा में जिस तरीके से जयराम महतो ने ये ऐलान किया, जिस तरह से करण महतो ने ये ऐलान किया कि हम लोग jagarnath mahto जी के सम्मान में खड़े हैं, अगर सुदेश महतो जी में थोड़ी सी भी गैरता और लचता बची होती तो वो भी अनाउंस करते, लेकिन उनको चार साल पाँच साल का विधायकी काल नहीं चाहिए, उनको एक साल का विधायकी काल भी चाहिए। अगर कम से कम जयराम महतो जी ने क्या बोला, इस बार तो हम छोड़ दे रहे हैं, अगले बार देखेंगे। एक साल का चुनाव था, एक साल के लिए तो सम्मान दे सकते थे ना, एक साल के लिए तो सम्मान दे सकते थे अपनी कुर्मी जाति के बहू को, जिस बहू के लिए आप मन से चिल्ला रहे थे कि कौन सा मंत्रालय मिला, दारू का मंत्रालय मिला। अरे हेमंत सोरेन में इतनी हिम्मत तो थी कि बिना चुनाव जिताए हुए आप ही के जाति की बहू को एक मंत्री बनाकर आप लोग के बीच में देने का काम किया। आप में क्या लचता और हिम्मत बची है कि आप जिसके अर्थी उठने के समय गए, श्रद्धांजलि दिए, पुष्प चढ़ाए और उसके विरोध में आज अपना उम्मीदवार दे दिए। जिस घर में तीन तीन विधवा हो, जिस घर में दस दस बच्चे अनाथ हो गए हो, उसके बारे में एक बार भी आपने सोचा नहीं, एक बार भी नहीं सोचा। उससे अच्छा तो मैं था कि jagarnath mahto जी ने मेरे को सहारा दिया जब मेरे पिता गए, और उनके जाने के बाद मैं उनके बच्चों को सहारा देने का काम कर रहा हूँ, इस महायज्ञ में थोड़ा सा आहुति देने का काम कर रहा हूँ। मैंने ये बात को तो अपने सीने में थोड़ा सा भी नहीं लगाया कि उनके भाई की हत्या का झूठा आरोप मेरे में लगा था, बल्कि उनकी हत्या करने वाला किशुन महतो आज आजसू पार्टी का झंडा लेके, आज बीजेपी का झंडा लेके और सुदेश महतो की गाड़ी में घूमने का काम कर रहा है। ए, सुदेश महतो के घर में जाके टिकट मांगने का काम yashoda devi के बगल में बैठ के कर रहा है। आपकी घर की बहू का सुहाग को उजाड़ दिया और आप उसको अपने घर में बैठा कर सम्मान दे रहे हैं, चाय पिला रहे हैं, मिठाई खिला रहे हैं।
अच्छा अनूप जी, ये जो टारगेट, चूंकि जाहिर सी बात है कि yashoda devi आजसू पार्टी से हैं तो निशाने पे सुदेश महतो और उनकी पार्टी ही रहेगी।
देखिए, yashoda devi टारगेट नहीं है, yashoda devi एक महिला है और महिला का हम लोग सब सम्मान करते हैं, हम संविधान के तहत चलते हैं। टारगेट हैं ये लोग जो जाति के नाम पर, धर्म के नाम पर बांटने का काम करते हैं। इतना ही प्यार था तो पिछले बार भी एक साथ लड़ जाते, बस पिछले बार आप जीत नहीं पाए, पिछले बार ये सीट नहीं आ पाई तो जातिता भूल गए हैं, उन्नीस सौ बत्तीस भूल गए और आज दोनों एक हो गए।
क्या टारगेट?
और उन्नीस सौ पचासी में चंद्र प्रकाश चौधरी ने क्या बोला था, देखिए एक वीडियो दिखाता हूं आपको, लाइन पे रहिएगा, थोड़ा जूम करिएगा। हाँ, एक वीडियो दिखाता हूँ, ये है चंद्र प्रकाश चौधरी, आपको दिखाता हूँ।
जो मंच से सुदेश महतो और चंद्रप्रकाश चौधरी बोल रहे हैं, ये देखिए। हाँ, एक मिनट,
विधायक बोल रहे हैं चंद्र प्रकाश जी लड्डू बांटे थे जब पचासी का लागू। जी हाँ, हमने तो पचासी किया था, बत्तीस कीजिए।
देखिए क्या बोल रहे हैं। हम लोग ने तो पचासी का किया था, आप बत्तीस कीजिए। अरे बत्तीस ने तो हम लोग ने विधानसभा से करके भेज दिया, सरकार आपकी बैठी है केंद्र में, आप तो बत्तीस कीजिए। बेवकूफ बनाते किसको है, हैं?
अच्छा अनूप जी, सवा, सवाल ये ये है अनूप जी, अनूप जी ये सारी चीजें हम लोगों को दिखा देंगे,
ये देखिए यहाँ पे, ये देखिए, एक मिनट, ये देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, राज्य के लिए ऐतिहासिक फैसला चंद्रप्रकाश, तिथि नौ आठ आठ चार दो हजार सोलह। झारखंड सरकार के स्थानीय की परिभाषा तय कर दी गई है। ये राज्यवासियों के लिए ऐतिहासिक क्षण है। लंबे समय के से इस विवाद चल रहा था, इस पर पत्रकार के इस पर सरकार ने पूर्ण विराम लगा दिया। उक्त बातों पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री चंद्रप्रकाश चौधरी ने प्रभात खबर के संवाददाता से कही। इससे विगत तीस वर्षों से ये अधिक वर्षों से रह रहे लोगों के स्थानीय और निवासी होने का लाभ मिलेगा। तो भैया आपने उस समय तो इतनी बड़ी बड़ी बात कही थी, कैबिनेट में बैठ के उन्नीस सौ पचासी का साइन कर दिया, और आज आप झूठा घरियालू आंसू बहाने आए कि बत्तीस की बात कर रहे हैं, हैं? आज आप झूठा घरियालू बहाने आंसू बहाने आए हैं कि हम कुर्मी की बात कर रहे हैं। अगर जाति के आधार पर आप लोग को हिंदुस्तान को बांटना है तो आज तो दोनों उम्मीदवार एक ही जाति के हैं, किसको बांटेगा?
लेकिन ये जो सवाल है अनूप जी, ये जो ये जो अनूप जी ये जो सवाल 1932 और 85 का है, रामगढ़ में भी आया और चंद्रप्रकाश चौधरी की पत्नी को वहाँ के लोगों ने जिता दिया, तो ये तो सवाल अब खत्म हो
तब तो जाति ही जाति को ठग रहा है, है? देखिए ममता देवी, ममता नहीं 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 नहीं, ममता देवी अगर बाहर रहती तो बजरंग महतो बस दस हजार से हारे थे, और अगला चुनाव आप देख लीजिएगा, यही ममता देवी और इन्हीं के परिवार के लोग जीतने जा रहे हैं वापस। एक साल के बाद उनका भी चुनाव होने जा रहा है, और एक साल के बाद ये भी चुनाव होने जा रहा है, और एक साल के बाद लोकसभा का भी चुनाव होने जा रहा है। जनता बताने का काम करेगी, आप देखिएगा।
यहाँ क्या होने जा रहा है डुमरी में?
मैंने आपको बोला ना, यहाँ के लोग अपने पिता को, अपने पुरखों को, अपने पूर्वजों को, अपने दादा को, अपनी दादी को, अपनी माँ को, अपनी बहन को, अपनी काकी को, बेरमो और डुमरी एक है, सम्मान देना जानते हैं। राजेंद्र बाबू को सम्मान दिया, प्यार दिया, फिर उनके बेटे को जिताया। jagarnath mahto जी को सम्मान दिया, प्यार दिया, फिर बेबी महतो जी को जिताएंगे। लिख लीजिए।
शुक्रिया। ये anup singh थे जो ये बोल रहे हैं कि डुमरी की जनता bebi devi जो मंत्री बन चुकी हैं, jagarnath mahto को श्रद्धांजलि देते हुए उन्हें जिताएगी। शुक्रिया।